दोस्तों, सर्दियों का सीजन अब आने वाला है, अक्टूबर का महीना है और सर्दियां बस आने ही वाली हैं। तो जितने भी समर के पौधे होते हैं जो अच्छी फ्लावरिंग करते हैं समर के मौसम में, वो अब एक डॉर्मेंसी के पीरियड में जाएंगे। तो ये एक वो पीरियड होता है जिसमें जो समर का पौधा होता है, जो रेगुलर जो परमानेंट फ्लावरिंग वाले प्लांट्स होते हैं, वो रेस्ट करते हैं और अपनी एनर्जी सेव करते हैं अगली फ्लावरिंग ग्रोइंग सीजन के लिए। तो इसमें कुछ स्ट्रेस आ जाते हैं प्लांट में और लोग डर जाते हैं और उसकी वजह से उनका जो प्लांट है वो ओवर केयर की वजह से खराब हो जाता है। तो वही कुछ चीजें मैं बताऊंगा जो आप सर्दियों के मौसम में अगर आप अपने bougainvillea के पौधे में फॉलो करेंगे तो आपका प्लांट सर्दियों का मौसम भी बहुत अच्छी तरीके से निकाल देगा और जैसे ही ग्रोथ सीजन आएगा गर्मियों का, आपका जो प्लांट है फिर से तैयार हो जाएगा नई ग्रोथ के लिए और नई फ्लावरिंग फ्लावरिंग के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। मेरा नाम अक्षय और मैं आप सब लोगों का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, जो bougainvillea का प्लांट है वो एक वैसा बहुत ही बहुत ही हार्डी प्लांट है। समर के सीजन में इसको लोग ग्रो करते हैं। आपने देखा होगा कि रेगुलरली सड़क के किनारे काफी bougainvillea के प्लांट आपको मिलते हैं, डिवाइडर्स पे भी काफी प्लांट लगे होते हैं और पार्क्स में भी इसकी बहुत बड़ी बड़ी झाड़ियां लगी होती हैं। ये वाला मैंने प्लांट ये दस इंच के सीमेंट के गमले में लगाया हुआ है, इसलिए थोड़ा सा छोटा है। अगर आप bougainvillea को जमीन में लगाते हैं तो ये बहुत बड़ी झाड़ी की तरह, इवन कभी कभी पेड़ जितनी हाइट भी तक ग्रो करता है और बहुत हैवी फ्लावरिंग करता है, बहुत ही सुंदर लगता है bougainvillea का प्लांट। लेकिन सर्दियों का मौसम एक ऐसा मौसम है जिसमें ये डॉर्मेंसी में चला जाता है और जितनी हैवी फ्लावरिंग समर के मौसम में देखने को मिलती है उतनी विंटर के मौसम में देखने को आपको शायद ना मिले। तो ऐसे मौसम में, विंटर के मौसम में, ऐसे सिचुएशन में आपको अपने bougainvillea के पौधे के साथ क्या करना है वो चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले आपने जो वाटरिंग शेड्यूल बना के रखा हुआ है वो फॉलो करना है। अगर आप इसको हर चार दिन में पानी दे रहे हैं या हर पांच दिन में पानी दे रहे हैं, डिपेंड करता है कि आपकी लोकेशन कैसी है, आप किस एनवायरनमेंट में इस प्लांट को ग्रो कर रहे हैं, उसके हिसाब से आपको इसका पानी का जो रूटीन है बना हुआ है, जो पूरा शेड्यूल बना हुआ है वो सेम रखना है। ऐसा नहीं है कि सर्दियां आ गई हैं तो पानी आपने फिर से चेंज कर दिया, जो आपने शेड्यूल प्लांट का बना रखे रखा है वाटरिंग का वही फॉलो करना है। इस प्लांट को मैं तीन से चार दिन में एक बार पानी देता हूं, तो वही मैं अभी जो सर्दियों का मौसम शुरू होगा ये सेम शेड्यूल में इस पौधे में फॉलो करूंगा। दूसरी चीज, फर्टिलाइजेशन करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ये एक डॉर्मेंसी पीरियड है तो फर्टिलाइजर को यूज प्लांट नहीं कर पाएगा। डॉर्मेंसी में प्लांट को रेस्ट की जरूरत होती है, तो अगर आप उसमें फर्टिलाइजर ऐड कर देंगे तो प्लांट को ये एक तरीके से इंडिकेशन जाएगा कि वो उस फर्टिलाइजर को यूज करे और अपनी ग्रोथ को बूस्ट करे। ऐसा नहीं करना चाहिए। प्लांट इस तरीके से स्ट्रेस में आ सकता है, उसको आप डॉर्मेंट रहने दीजिए, उसको आप रेस्ट करने दीजिए। फर्टिलाइजर डालने का जो सर्दियों का मौसम है वो नहीं है। Bougainvillea को फर्टिलाइज करने का जो सही मौसम है वो है फरवरी का, ताकि गर्मियां जैसे ही पीक पे आए ये बहुत अच्छी तरीके से फ्लावरिंग करना शुरू कर दे और पूरा भर जाए। अभी ये मेरे हिसाब से सीजन के बस आखिरी फ्लावर हैं। जब ये विंटर सीजन आ जाएगा ये सारी की सारी अपनी जो लीव्स हैं वो शेड कर देगा पूरी, सिर्फ इसमें स्टेम्स रह जाएंगी और आपको ये फूल वगैरह ये सब झड़ जाएंगे धीरे धीरे, जैसे ही जो तेज जो है सर्दियाँ आती हैं। क्योंकि जैसे ही टेम्परेचर का स्ट्रेस आता है, जैसे ही ठंड पड़ती है, ओस पड़ती है, इसकी जो लीव्स हैं वो स्ट्रेस में आके येलो होके गिर जाती हैं। तो डरने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल एक नेचुरल साइकिल है। जिस तरीके से सर्दियों में काफी सारे पेड़ अपने पत्ते गिरा देते हैं, ये मौसम की वजह से होता है। जैसे ही ग्रोथ मौसम, ग्रोथ का सीजन आएगा, नई नई लीव्स, नई नई ग्रोथ आपको देखना शुरू मिल जाएगी। मैं फरवरी में या मार्च में एक नई वीडियो, एक दूसरी वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि यही सेम पौधा कैसे विंटर के सीजन को पार करके गर्मियों के लिए नई ग्रोथ लाना शुरू हो चुका है। अब है इसकी लोकेशन। इसकी लोकेशन आप सेम रखिए, बहुत ज़्यादा चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बोगनवेलिया का प्लांट जो है वो कभी-कभी अगर आप ट्रांसलोकेशन कर, ट्रांसप्लांट करते हैं बहुत ज़्यादा इसको, अगर आप लोकेशन बदलते हैं इस पौधे की बहुत ज़्यादा, तो भी ये एक तरीके के स्ट्रेस में आ जाता है और उसमें फिर मर सकता है। तो आप लोकेशन सेम रखिए, सेम लोकेशन पे जहाँ पे आप गर्मियों में इसको ग्रो कर रहे हैं वहां रखिए, विंटर में भी इसको वहीं बिताइए, और अगला जब ग्रोथ सीजन आएगा तब की तब हम देखेंगे, उसके हिसाब से इसको फिर प्रिपेयर करेंगे। क्योंकि अब ये विंटर का सीजन एक डॉर्मेंट सीजन है, आप इसमें थोड़ी सी हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं ताकि जब ग्रोथ सीजन आए तो आप फिर से उसको फ्लावरिंग के लिए रेडी कर सकें। डॉर्मेंट सीजन बेसिकली क्या होता है, क्योंकि नई ग्रोथ कुछ होती नहीं है तो आप इसकी हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं। जैसे कि मैंने, आप ये कट्स देख सकते होंगे, ये नीचे कुछ मेजर कट्स लगे हुए हैं, जैसे ये कट लगा हुआ है, ये मैंने विंटर के पिछले विंटर में किया था। यहाँ पे भी एक मेजर कट लगा हुआ है, वो मैंने शायद सॉफ्ट प्रूनिंग की थी। ये हार्ड प्रूनिंग जैसा कट होता है, इतना हार्ड प्रून आप कर सकते हैं डॉर्मेंट सीजन में, ये winters में बिल्कुल परफेक्ट रहता है। जैसे ही फरवरी का मौसम या गर्मियां शुरू होने वाली होंगी, आप देखेंगे कि नई नई स्टेम्स आनी शुरू हो गई हैं और ये प्लांट जो आपका है वो और बुशी हो गया है। तो ये एक परफेक्ट टाइम है अगर आप थोड़ी सी हार्ड प्रूनिंग अपने प्लांट में कर सकते हैं। जैसे ही फरवरी या मार्च का सीजन शुरू होगा, हम इसमें ऊपर से थोड़ी सी सॉफ्ट प्रूनिंग शुरू कर देंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा फ्लावरिंग इस प्लांट में हो, ज्यादा से ज्यादा बुशी ये प्लांट बने। विंटर के मौसम में क्योंकि टेम्परेचर नीचे हो जाता है, फंगल इन्फेक्शंस और बैक्टीरियल इन्फेक्शंस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं, वायरल इन्फेक्शंस भी काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं आपके प्लांट में। तो वाटरिंग, क्योंकि धूप इतनी ज्यादा पौधे में पड़ नहीं रही, गर्मी उतनी ज्यादा है नहीं, तो मॉइस्चर बहुत जल्दी सूखता नहीं है और वो फंगल इन्फेक्शंस को फिर प्रमोट करता है, क्योंकि मॉइस्चर बना रहता है पौधे में। तो ये मेक श्योर करना है आपने कि एक्सेस मॉइस्चर जो है वो आपके प्लांट का सूख रहा है और वो उससे कोई फंगल इन्फेक्शन तो नहीं हो रहा। तो रेगुलरली नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट का आप स्प्रे कर सकते हैं और डायरेक्टली सॉइल में भी डाल सकते हैं। नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट का एक बॉटल आता है कॉन्सेंट्रेट फॉर्म में, कोल्ड प्रेस्ड होता है, उसको आप पानी में डाइल्यूट करके हर पंद्रह से बीस दिन में यूज कर सकते हैं। उसका जो बॉटल होता है उसमें डायरेक्शन टू यूज होता है, आसानी से कहीं पे भी मिल जाता है और बहुत ही ईजी टू यूज होता है और टोटली ऑर्गेनिक होता है, टोटली सेफ होता है, आपका प्लांट को कुछ भी नहीं होगा। मैं रेगुलरली यूज करता हूँ हर पंद्रह से बीस दिन में, चाहे विंटर का सीजन हो चाहे गर्मियों का सीजन हो, ये आप शेड्यूल मेंटेन रखें ताकि कोई फंगल इन्फेक्शन अगर होने वाला हो आपके पौधे में तो वो ना हो। ये सारी चीज़ों का आप अगर ध्यान रखेंगे विंटर के मौसम में अपने बोगनविलिया के पौधे में, तो आपका पौधा बहुत अच्छी तरीके से विंटर का सीजन निकाल देगा। डॉर्मेंट रहेगा लेकिन इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी, लेकिन आपका प्लांट एटलीस्ट जिंदा रहेगा। कई लोग क्या करते हैं कि winters में वो समझते हैं कि प्लांट उनका बोगनविलिया का मर गया है और इसलिए वो प्लांट को फेंक देते हैं, क्योंकि इसमें एक भी लीव नहीं बचेगी। आप इसमें जितनी ये जो भरी हुई लीव्स देख रहे हैं, एक भी लीव्स नहीं बचेगी, ये सारी की सारी लीव शेड कर देगा और सिर्फ स्टेम्स इसमें देखने को मिलेगी। मैं आपको एक और अपडेट इसका दूंगा प्लांट का, जब ये सारी की सारी स्टेम्स गिर जाएंगी उसके बाद भी एक अपडेट बनाऊंगा इस प्लांट का।
और आप चैनल के साथ ट्यून इन कर सकते हैं, SUBSCRIBE कर सकते हैं, जैसे ही वो वीडियो मैं डालूंगा आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। ये सारी चीज़ें जो मैंने इस वीडियो में बताई आप अपने bougainvillea के पौधे में फॉलो करिए। विंटर का सीजन इन सारी टिप्स में बहुत आसानी से निकल जाएगा और जैसे ही ग्रोथ सीजन आएगा फिर हम एक नई वीडियो के साथ बात करेंगे कि bougainvillea में फ्लावरिंग की कैसे ज़्यादा तैयारी कर सकते हैं। ये वीडियो अगर अगला अगर आपको अच्छी लगी लगी तो प्लीज़ लाइक comment शेयर ज़रूर कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ SUBSCRIBE का बटन दबाना ना भूलें, ताकि ऐसी वीडियो मैं आपके पास लेके आता रहूँ। अगर bougainvillea का प्लांट कोई और आपके नेटवर्क में भी ग्रो कर रहा है तो उसके साथ भी ये वीडियो शेयर करिए ताकि वो भी ये वीडियो देख सकें, इनकी टिप्स को फॉलो कर सकें और अपने bougainvillea को विंटर सीजन के लिए तैयार कर सकें। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए friends. Thank you, good bye.